नौकरी के नाम पर वुदेश भेचने के नाम पर, रुपिय दूगने के नाम पर और शादे के नाम पर ठगी की घटना आएं तो आपने पढ़ी और सुनी होगी लेकिन भैस खरीदने के नाम पर ऑनलाइन ठगी की घटना तम ही सुनी होगी ऐसा मामला बावरी चेत्र में सामने आया है जिसमें महिला से भैस खरीदने के नाम पर महिला से 10,000 रूपे शातिव ने ठब लिये अब पेडितों की और से पुलिस में शिकार की गई थाना चेत्र के केड़ी गाउ निवासी रेखा पतनी वितरम सिंग में बताया कि उनकी भैस दूद नहीं दे रहे थी इसलिए घर में दूद की दिक्कत हो रहे थी कुछ दिन पहले वे इंटरनेट मीडिया पर वीडियो और रिल्स देख रहे थी अब ही एक वीडियो सामने आए जिसमें भैस खरीदने की जाथकारी दी गई उसने वीडियो को खोला तो पता चुला कि भैस पंधा लीटर दूद दे दी है जिसकी कीमत करीब 65,000 रुपे है उसने वीडियो में दिये गए नमबर पर कौल किया तो उसे एक अन्य नमबर दे दिया गया इसकी बाद उसने उस नमबर पर कौल किया तो उसने शुरू में 10,000 रुपे खाते में डलबाए गये और बाके के रुपे भेंस की घर पहुंचने के बाद देने के लिए कहा गया करीब एक सब्ता से ही महिला दोनों नंबरों पर पॉल कर रही है लेकिन कोई फून नहीं उठा रहा उसे ठगी का एसास हुआ तो उसने पती को जानकारी दी इसके बाद पती ने थाने पहुंच कर शिकायत दर्ज कराई थाना प्रवारी राहू से सोधिया ने बताया कि ठगी की जौनकारी साइबर सेल को दे दी गई है मामले की जौच की जा रही है लिपाब रिपोर्ट दर्ज होगी जन्बत में साइबर ठग लगातार लोगों को ठगी का शिकार बना रहे है नौकरी और शादी के नाम पर ठगी की घटनाए अधिक्स होती है पिछले दिनों विदेश भेजने के नाम पर भी कई मामले सामने आए पुलीस अधिकारी बनकर भी ठगी की गई झाल